28 के पीछे चौदह जीरो, एक बार गिनने बैठो तो गिनते ही रह जाओ। फिलहाल आप दिमाग पर ज्यादा जोर मत लगाइए, हम आपकी मुश्किल आसान कर देते हैं। आसान भाषा में इसे कहेंगे 28 लाख अरब। इस संख्या का जिक्र इसलिए क्योंकि एक अखबार की कटिंग में संख्या लिखी है और Social media पर Viral हो रही है। दावा है कि 5G spectrum की नीलामी में 2.8 लाख करोड़ का नुकसान हुआ है। डीएमके विधायक डॉक्टर टी आर बी राजा ने Viral कटिंग ट्वीट कर इसे भाजपा का 5G स्कैम बताया। लेखक अशोक कुमार पांडे ने अखबार की Viral कटिंग ट्वीट कर लिखा, जीरो गिनिए और बताइए टाइम्स पर ईडी का छापा कितने दिनों में पड़ जाएगा। इसके अलावा गुजरात में भारतीय ट्राइबल पार्टी के विधायक छोटू भाई वसावा, यूपी कांग्रेस और कई और Social media यूजर्स ने अखबार की कटिंग को शेयर कर ऐसे ही दावे किए हैं। The Lallantop ने Viral दावे का सच जानने के लिए पड़ताल की। हमारी पड़ताल में Viral दावा गलत निकला। जिस अखबार की कटिंग को शेयर किया जा रहा है वो असल में एडिटेड है। कुछ कीवर्ड्स की मदद से सर्च करने पर हमें अखबार की Viral कटिंग की असली कॉपी मिली। E-paper की असली कॉपी में अखबार की हेडलाइन है 5G spectrum auctions earn centre record rupees 1.5 lakh crore. Viral cutting और असली कॉपी की तुलना करने पर दोनों में अंतर साफ तौर पर देखा जा सकता है। गौर से देखने पर हमें खबर में पंकज डोभाल की बाईलाइन दिखाई देती है। इसके बाद सर्च से हमें ट्विटर पर पंकज डोभाल का अकाउंट मिला। पंकज ने अपने ट्विटर अकाउंट पर 2 अगस्त 2022 को Viral कटिंग की असली ई कॉपी ट्वीट की है। ज्यादा जानकारी के लिए हमने पंकज से संपर्क किया। उन्होंने बताया, Viral स्क्रीनशॉट फेक है। मैंने 2 अगस्त 2022 को टाइम्स ऑफ इंडिया के बिजनेस पेज पर 5G की नीलामी पर रिपोर्ट लिखी थी। अगले दिन यानी 3 अगस्त को मुझे पता चला कि कुछ लोगों ने इसके एडिटेड वर्जन को शेयर किया है जो कि गलत है। इसके अलावा 2 अगस्त 2022 को टाइम्स ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर भी इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया था। 5G spectrum की नीलामी 7 दिन बाद सोमवार को बंद हो गई। इसने सरकारी खजाने के लिए रिकॉर्ड 1.5 लाख करोड़ रुपए प्राप्त किए, क्योंकि सरकार अब इस साल अक्टूबर से महानगरों और बड़े शहरों में हाई स्पीड दूरसंचार सेवाएं शुरू करने की तैयारी कर रही है। मुकेश अंबानी की रिलायंस जियो सबसे बड़ी खरीदार थी, जिसने अट्ठासी हजार अठहत्तर करोड़ रुपए के स्पेक्ट्रम का अधिग्रहण किया। जियो के बाद सुनील मित्तल की एयरटेल ने तैंतालीस हजार चौरासी करोड़ रुपए का स्पेक्ट्रम खरीदा, जबकि वोडाफोन इंडिया ने अठारह हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए खर्च किए। गौतम अडानी के अडानी डेटा नेटवर्क्स ने गुजरात, मुंबई, कर्नाटक, तमिलनाडु, राजस्थान और आंध्र प्रदेश में एयरवेव खरीदने के लिए 212 करोड़ रुपए खर्च किए। फाइनल नतीजा बता देते हैं। हमारी पड़ताल में Viral दावा गलत साबित हुआ। अखबार की Viral कटिंग फर्जी है, जिसे असली कटिंग के साथ छेड़छाड़ कर बनाया गया है। Viral कटिंग की हेडिंग में 2.8 लाख करोड़ रुपए के नुकसान होने की बात की जा रही है, जबकि अखबार की असली कटिंग में 1.5 लाख करोड़ की कमाई होने की बात लिखी गई है। आपके लिए पड़ताल की है हमारे साथी अंशुल ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।